Good morning friends, सुबह हो चुकी है और मैं यहाँ पे हेल्दी ड्रिंक्स की तैयारी कर रही हूँ। मैंने यहाँ कड़ी पत्ते लिए हैं और इसको सिलबट्टे पे पीस लूँगी। आप चाहे तो कहीं पे भी मिक्सी पे भी पीस सकते हैं। और इसको बस मैं पानी के साथ मिक्स करूँगी। आप चाहे तो स्टैंड भी कर सकते हैं और मैं ये मेरे हेल्दी ड्रिंक तैयार हो जाएगा। तो मैं पहले हेल्दी ड्रिंक पीती हूँ, उसके बाद फिर मैं काम पे शुरू हो जाऊँगी। मैं यहाँ बाहर आ गई हूँ और यहाँ पे बच्चे बहुत ही चीज़ें फैला के रखते हैं, तो बस उनको इकट्ठा कर रही हूँ। जो daily routine है, कभी यहाँ कभी वहाँ, उन्हें उससे ही चोट लगती है। तो बस मुझे जो भी चीज़ दिख रही है आज मैं सारी चीज़ें फिर इकट्ठा करूँगी, क्योंकि अब यहाँ पे काम बंद हो चुका है और अब लेबर मिस्त्री वगैरह अब छत पे कम न आएंगे। बच्चे तो मानते नहीं हैं, कहीं कहीं पे देखिए कितने सामान इकट्ठे हो गए। और जबकि पर डे कुछ ना कुछ सफाई करना है, क्योंकि मैं walking भी यहाँ पे करती हूँ। और ये मेरा दूसरी तरफ का छत है, वहाँ पे भी देखिए खेल खेल के यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ ये पाइप वगैरह सारा चीज़ें फैला देते हैं, मानते नहीं हैं। और फिर उनको ही चोट लगती है, फिर हमें परेशानी होती है। तो बस सारी चीज़ें इकट्ठा कर रही हूँ और सभी चीज़ें करके फिर मैं इनको शाम को झाड़ू लगाऊंगी, क्योंकि सुबह बहुत काम रहते हैं, इसलिए शाम को अभी पॉसिबल नहीं है कि मैं यहाँ पे सफाई कर सकूँ। तो बस सारी चीज़ें इकट्ठा कर लूँगी और शाम को इसको यहाँ पे सफाई भी करूँगी, झाड़ू भी लगा दूँगी, जिससे यहाँ पे साफ़ हो जाएगा। फिर फटाफट यहाँ मैंने ब्रेड सेक लिया है और यहाँ पे प्याज टमाटर वगैरह मिर्ची काट लिया, क्योंकि बच्चों को ये मुझे ज़्यादा पसंद, तो हफ्ते में करीब वन टाइम्स तो लेते ही लेते हैं, मांगते हैं, जिद करते हैं, तो फिर मैं बना देती हूँ। ज़रूरी नहीं, लेना नहीं चाहिए इतना, लेकिन मैं बना देती हूँ। तो बस यहाँ बच्चे खा लेंगे और फिर मैं अपने दूसरे कामों में लग जाऊँगी। आप यहाँ देखो, यहाँ मैंने ये बनाया है खुद से ही। मैंने उस दिन बताया था आपको कि मैंने पत्थरों को पेंट किया, छोटे छोटे गिट्टियों को पेंट करके, और मैंने ये बिम बार के डब्बे को पेंट करके बनाया है। मैं आगे भी बनाऊंगी और ये तो मैं इसके बारे में आपसे बातें करूंगी वीडियो में। देखिए तो अच्छा लग रहा है, थोड़ा सा किचन का डेकोरेशन भी हो गया है और अच्छा भी फीलिंग आती है। थोड़ा सा यहाँ पे ग्रीन ग्रीन सा दिखता है तो बस अच्छा लगता है।
मैं यहाँ पे कपड़े लेके बैठ जाऊंगी और कपड़े भी फोल्ड करती रहूँगी और बच्चों को भी पढ़ने बैठा दिया है, बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं। हमें लगता है कि हम ही काम करते बच्चों, लेकिन बच्चे हमारे ज़्यादा काम कर रहे हैं। उन्हें मैं तो बोलती हूँ कि बच्चों आपको क्या काम है, आपको तो बस अपना ही देखना है। तो बच्चे क्या क्या इतनी अच्छे अच्छे जवाब देते हैं कि हम सोचते ही रह जाते हैं कि बच्चे क्या बोल रहे हैं। कहते हैं कि आपको आप हमें सोचो कि हमें कितना काम है, हमें स्कूल का काम करना पड़ता, आपकी बातें सुननी पड़ती है, कितनी सारी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हमें तो हंसी भी आ जाती है <laughs> कि मैम भी पढ़ाती हैं, आप भी समझाते हो, होमवर्क भी करना पड़ता है, हम कहीं बाहर भी नहीं जाते हैं। तो मुझे तो सोच सुन के ही बहुत एकदम से हंसी भी आ रही थी और बहुत प्यार भी आ रहा था बच्चों के ऊपर। मैंने बोला ठीक है आप लोग थोड़ा सा ज़्यादा ही खेल लिया करो। तो कहाँ खेलेंगे, आप तो कहीं लेके ही नहीं जाते हो, आज तो हमें मार्केट लेके जाना है। लेकिन मैंने कहा नहीं बच्चों अभी तो आपको घर पे ही रहना पड़ेगा जब तक कि सब कुछ ठीक नहीं हो जाता है। फिर जब ठीक हो जाएंगे तो आप लोग को छुट्टियों में घर लेके चलेंगे, नान नानी नाना के पास, दादी दादा के पास, सबके सब पास लेके जाएंगे घूमने के लिए। और दादी दादा को भी जल्दी ही बुलाएंगे, फिर फिर दादी दादा को सबसे मिलवाएंगे भी। तो बहुत खुश हो गए हैं बच्चे कि हाँ आज मम्मी हमें मतलब लेके जाएगी। बस।
हेलो फ्रेंड्स, गुड morning. आप सब कैसे हैं? I hope so आप लोग अच्छे ही होंगे। Indian life style with Sashiv में आपका स्वागत है। आज मेरे husband ये लाए हैं, तो आप लोगों को कल के vlog में ये दिखा होगा, वो मैंने किचन में रखा था। मुझे प्लांट बहुत ही अच्छा लगता है, तो ये प्यारा सा बम्बू ट्री मुझे बहुत ही अच्छा लगा, तो मैं सोची आप लोगों को दिखाऊं। मैंने जब मैं किचन में थी तो वो लेके आया, तो मैंने उसको वहीं किचन में ही लगा दिया और अभी मैं आपके लिए दिखाने के लिए लेके आई हूँ। वैसे तो मुझे प्लांट बहुत ही ज़्यादा पसंद है। मैं शुरू से ही जहाँ जहाँ भी जाती हूँ तो मैं छोटे छोटे से प्लांट ज़रूर लगाती हूँ और फिर वहीं छोड़ के फिर आगे चले जाना पड़ता है, क्योंकि लेके नहीं जा सकते छोटे छोटे से प्लांट। बट मुझे बहुत पसंद है कि मैं जहाँ भी रहूँ मेरे अगल बगल प्लांट्स रहें, पेड़ पौधे रहें, उसे अच्छी सी एक एनर्जी सी मिलती है। तो शुरू से ही मैं जहाँ भी रही वहाँ लगाती रही और आगे भी जहाँ जाऊँगी वहाँ मैं प्लांट ज़रूर लगाऊँगी। यहाँ तो मैंने ज़्यादा नहीं लगा पाई क्योंकि मैं यहाँ पे ऊपर में रहती हूँ, सो उतना ज़्यादा मैं कर नहीं पाई। और जो लगाई थी यहाँ पे काम चल रहा था, उसकी वजह से वो सारे प्लांट सूख गए। तो अभी तो इसको देख के बहुत खुशी मिल रही है। और आ, आज का vlog यहीं शुरू करते हैं, तो चलिए फिर आपसे मिलते हैं।
वहाँ पे बात हमारी अधूरी रह गई थी, तो बच्चे तो ऐसी बातें करते रहते हैं। मैं यहाँ पे अपनी बेटी के बाल झाड़ रही हूँ। मैंने बोला आप लोग अब बाहर जाके खेलो और फिर आ, हम लोग बातें करते हैं। तो बस बच्चों को बाहर भेज दिया खेलने के लिए। और आज मेरे यहाँ जो husband ने लाया था, मैंने आपको बताया है कि मैं मुझे प्लांट्स बहुत पसंद हैं, आ, लेकिन हर जगह नहीं मिल पाती, उतने अच्छे से नहीं कर पाते हैं क्योंकि समय समय पे हर जगह चेंज होता रहता है। और फिर मैं बच्चों बच्चे खेल रहे हैं और फिर मैं यहाँ फटाफट सारे यहाँ पे झाड़ू लगा लूँगी। ये भी एक्सरसाइज है, ये हमारी एक्सरसाइज करने की ज़रूरत नहीं है। कभी-कभी अच्छे से पूरे छत पे, पूरा लंबा चौड़ा छत है, उस पे झाड़ू ही लगा दो बैठ के, तो वो भी काफ़ी एक्सरसाइज के बराबर है। तो बस वही मैं ये समझ लीजिए कि एक्सरसाइज कर रही हूँ और मेरा छत भी साफ़ हो रहा है और मुझे मज़ा भी आ रहा है। <laughs> तो बस बच्चे भी वहाँ खेल रहे हैं, मेरी भी यहाँ पे चल रही है, मैं भी सफाई कर रही हूँ। जीवन में तो ये सब चलता रहता है। और आज मैंने सोचा है कि मैं बनाऊंगी सिलबट्टे पे चटनी बनाऊंगी और Sattu ka paratha बनाऊंगी। तो silbatte ki chatani तो डेली नहीं बना पाते कि डेली बहुत सारे काम होते हैं, लेकिन मुझे बहुत पसंद है silbatte ki chatani. पहले तो मैं रेगुलर चटनी सिलबट्टे पे ही पीसती थी, लेकिन जब से बच्चों की पढ़ाई लिखाई भी करानी पड़ती, घर के काम भी होते हैं, तो जल्दी जल्दी मिल जाता है, मिक्सी में दो मिनट में पीस जाती है। लेकिन मुझे बहुत पसंद है और silbatte ki chatani खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो बस आज मैं वही तैयारी करूँगी। बस यहाँ सफाई वफाई करने के बाद मैं जाऊंगी और silbatte ki chatani बनाऊंगी, जिस पे मैं आम वगैरह डाल के बनाऊँ तो बहुत एकदम स्पाइसी बनता है और बहुत अच्छा लगता है। देखिए यहाँ बातों बातों में मेरा छत भी साफ़ हो गया और अच्छा भी लग रहा है। लेकिन आप ये देखोगे कि वन डे या टू डेज़ केवल, फिर उसके बाद तो बच्चे ऐसे ही गंदा करते हैं।
फ्रेंड्स, छत की पूरी सफाई कर ली मैंने और अब अच्छा भी लग रहा है। दो तीन दिन में तो आ, साफ़ करना ही पड़ता था पहले, लेकिन अब तो डेली डेली साफ़ करो क्योंकि काम चलते हैं तो यहाँ पे काफ़ी गंदा हो जाता था। लेकिन आज अब फाइनली शायद मजदूर जा चुके हैं, लेकिन मुझे लग रहा है कुछ है अभी नीचे काम चल रहा है, लेकिन अभी जितना हो गया तो अच्छा लग रहा है कि कम से कम बच्चों को लगता है तो डेली डेली साफ़ करो, डेली डेली गंदा होता है। लेकिन अब थोड़ी सी शांति भी है, काम भी हो चुके हैं यहाँ के, और हम लोग थोड़ा बच्चों को इस वाले छत पे अब आएंगे क्योंकि हमारे यहाँ एक उधर छत है और एक इधर भी है, क्योंकि हॉल से हमारे दो दरवाजे जाते हैं, एक इधर एक उधर। तो कभी मैं आपको दिखाऊंगी कि कितना है, तो काफ़ी स्पेस है कि बच्चों को खेलने के लिए हो जाता है, अच्छा खासा खेल लेते हैं। और एक ऊपर छत है तो वहाँ पे भी खेल लेते हैं। तो फिर अब हो गया, फिर मैं अब घर में जाऊंगी, थोड़ा सा यहाँ बैठूंगी, रिलैक्स लूँगी, उसके बाद घर में जाऊंगी और फिर घर के काम निपटाऊंगी। तो फिर मिलती हूँ, ओके बाय बाय।
अब देखिए यहाँ पे मैंने धनिया, मिर्ची, लहसुन, टमाटर और आम ले लिया है। जो सूखे हुए आम होते ना वो लिया है मैंने, आम का अचार सूखा हुआ। बस इसमें नमक डाल लिया। अब मैं पीस लूँगी और ये मेरी चटनी तैयार हो जाएगी। ये ज़रूर बताइएगा कि silbatte ki chatani किसको किसको अच्छी लगती है। मुझे तो बहुत अच्छी लगती है और हम मुझे I hope so कि सभी को अच्छी लगती है। मुझे तो अभी ही मन कर रहा है खाने का। <laughs> बस चटनी पीसने के बाद मैं फटाफट यहाँ पे आटा लगा लूँगी। यहाँ अजवाइन लिया है आटे में और मैं इसको गुथ के थोड़ी देर देर के लिए रख दूँगी, जिससे कि हमारा आटा सेट हो जाएगा। और फिर मैं इसके भरने के लिए मैं सत्तू तैयार करूँगी। यहाँ मेरा आटा रेडी हो गया है और मैं इसको रख दिया। ये देखिए चना, चना लेके और मैं इसको पहले पीस लूँगी। ये मेरा सत्तू तैयार हो गया। चने को पीसते हैं तो हम लोग सत्तू बोलते हैं, आप क्या बोलते हैं आप ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। धनिया लिया, लहसुन लिया, अदरक लिया, ये चीज़ें जो मिर्ची, प्याज और ये है आम का अचार का जूस वगैरह जो भी है उसमें मिला लिया। ये है नमक और अजवाइन डाल दिया। और सरसों का तेल तो बहुत ही ज़रूरी होती है, ये इसकी बिल्कुल जान होती है। इसको मिला लेंगे तो ये हमारा उसका भरने के लिए तैयार हो गया। फटाफट मैंने ये देखिए मेरे आटे भी बहुत सॉफ्ट हो गए हैं। इसको फटाफट मैं इसको भर लूँगी और रोटियाँ पराठे की तरह बना लूँगी। और ये बहुत जल्दी भी बन भी जाते हैं, टाइम भी नहीं लगता है। और बस इसमें घी से मैं इसको सेक लूँगी। बच्चे भी बहुत मन से खाते हैं। मैंने आपको पहले भी vlog में बताया था कि मेरे husband को बहुत पसंद है, चाहे बाटी हो, चाहे पराठा हो, चाहे पूड़ी हो, उन्हें बहुत ही पसंद है। बोलते हैं हफ्ते में एक दिन तो बना दो, तो बहुत अच्छा लगता है। आप भी ट्राई करिएगा, खाइएगा और फिर मुझे बताइएगा कैसे बने। देखिए ये मेरे बना बन गए हैं और मैंने ये प्लेट लगा दी है। मुंह में ही देख के पानी आ रहा है मेरे।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज मैंने sattu ka paratha और silbatte ki chatani हम लोगों को तो बहुत अच्छी लगी और हम सभी परिवार ने बहुत मन से खाया था। और आपको कैसी लगी? वैसे तो silbatte ki chatani तो बहुत ही अच्छी लगती है, क्योंकि आ, मिक्सी की चटनी ठीक है, हम उसमें पीस लेते हैं, लेकिन silbatte ki chatani में वो चटपटा वैसे बनाते हुए ही मुंह में इतने पानी मेरे आ रहे थे कि मैं क्या बताऊं, क्योंकि सिलबट्टा कम ही यूज़ करते हैं, लेकिन जब भी यूज़ करते तो मज़ा आ जाता है उस दिन खाने का। सभी ने कहा कि हाँ, चटनी वाकई बहुत चटपटी बनी थी, जैसे एकदम गांव में बनती है, और उसका फ्लेवर जो आता है ना वो बहुत ज़्यादा ही अच्छा आता है। और इस समय आपको इसलिए मैं इसलिए नहीं दिख रही हूँ कि क्योंकि मैं छत पे walking कर रही हूँ और नाइट वॉक चल रही है मेरी, और अंधेरा है चारों तरफ, आपको दिख सकता है। तो आप अगर मेरी sattu ka paratha और सिलबट्टे की जो चटनी थी आम की और टमाटर की अगर अच्छी लगी हो तो ज़रूर बताइएगा। और आज का मेरा vlog आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और शेयर करिएगा। इसी के साथ आज का vlog मैं ख़त्म करती हूँ। धन्यवाद।